नमो अरहंताणं, नमो आयर्याणम। आज हम बात करेंगे रक्षा किसकी करें। दसवें कालिक सूत्र की दूसरी चूलिका की सोलहवीं गाथा में बताया गया है, अप्पा खलु सययं रक्खियव्वो सव्विंदिएहिं सुसमाहिएहिं अरक्खिओ जाइपहं उवेइ सुरक्खिओ सव्वदुहाण मुच्चई। इस गाथा में बताया गया है, सब इंद्रियों को सुसमाहित करके आत्मा की सतत रक्षा करनी चाहिए। अरक्षित आत्मा जन्म मरण को प्राप्त होता है और सुरक्षित आत्मा सब दुखों से मुक्त हो जाता है। अध्यात्म कहता है आत्मा की रक्षा करनी चाहिए, आत्मा को बचाओ। और संसार कहता है धन की रक्षा करनी चाहिए, परिवार की रक्षा करनी चाहिए, इज्जत आबरू की रक्षा करनी चाहिए, नाम यश ख्याति प्रतिष्ठा की रक्षा करनी चाहिए, व्यापार की रक्षा करनी चाहिए। दोनों विरोधी बातें लगती हैं, लेकिन दोनों विरोधी नहीं हैं। अध्यात्म जड़ को सींचने की बात करता है और संसार फूल पत्तों की रक्षा करने की बात करता है। यदि अध्यात्म की बात समझ में आ जाती है तो संसार के फूल पत्तों को सींचने का झंझट नहीं करना पड़ता। एके साधे सब सधे। मूल बात है अध्यात्म की बात समझ में नहीं आती है, आत्मा की रक्षा करनी चाहिए। इंसान का मन संसार की तरफ है, संसार की तरफ इंसान का मन ज्यादा है, क्योंकि आपने देखा होगा आपके परिवार में जैसे ही सर्दी आती है लोग गोंद के लड्डू बनाते हैं, मेथी के लड्डू बनाते हैं, हल्दियां खाई जाती हैं ताकि शरीर पुष्ट रहे, स्वस्थ रहे, शरीर की रक्षा हो। अच्छी बात है। जब तक शरीर हमारे साथ है, हमारा काम है कि हम इसको सुरक्षित रखें, निरोग रखें, इसको हृष्ट-पुष्ट रखें। हमारा दायित्व बनता है, क्योंकि इस शरीर से हमें अपने जीवन को वहन करना है और अध्यात्म को भी साधना इसी शरीर से है। शरीर के बिना तो आत्मा के लिए टिकेगी कहाँ। लेकिन केवल शरीर पर ध्यान देना ये तो एकांगी हो जाता है। शरीर हमारे साथ कहाँ तक रहता है? हम एक बार व्यवहारिक बात को छोड़ करके थोड़ा सा रियल फैक्चुअल बात करते हैं। शरीर हमारा हमारे साथ कब तक रहता है? जब तक इसमें सांसें डाली हुई हैं। जिस समय सांसें चुक जाती है, हम तो क्या, हमारा परिवार जो इस शरीर से प्रेम करता है, जो हमसे प्रेम करता है, वो भी दो घंटा चार घंटा में उब जाता है और जल्दी से जल्दी वहां से विदा करने की कोशिश करता है।
केवल शरीर की रक्षा करके करेंगे क्या? यदि शरीर के साथ दूसरा उद्देश्य नहीं बनता है तो शरीर की रक्षा करने की कोई जरूरत नहीं होती। तिजोरी की, खाली तिजोरी की रक्षा क्या करेंगे? उसमें यदि बहुमूल्य रत्न है और रत्नों की हमें पहचान है कि वास्तव में जो रत्न है वो बहुमूल्य है, उनकी रक्षा के लिए तिजोरी की रक्षा की जाती है। उसको अंदर से अंदर बड़े कमरे में कहीं छिपा करके रखा जाता है कि लोग देख ना ले। हमारी आत्मा भी इस शरीर की तिजोरी में बंद है और हमें यदि उसकी पहचान है कि आत्मा की महत्ता क्या है, उसकी वैल्यू क्या है, वो हमारे साथ कब तक रहेगी। हमारा जीवन है वो, और वो जीवन केवल एक शरीर में टिका हुआ नहीं रहता है। आप गीता को उठा करके देखें, वो भी कहती है वासांसि जीर्णानि यथा विहाय, जैसे जीर्ण कपड़े को छोड़ दिया वैसे शरीर छूट जाता है। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णान्यानि संयाति नवानि देही। नया मिल जाता है शरीर, बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसके भीतर में जो विराजमान है वो यदि सुरक्षित है तो फिर हम निश्चिंत रह सकते हैं। लेकिन इंसान इतना कहाँ जागरूक है आत्मा के लिए? धन की सुरक्षा के लिए जागरूक है। धन को कैसे कहाँ इन्वेस्ट करना है, कहाँ रखना है ताकि सुरक्षित रहे, कोई गलत बात नहीं है। यदि जीवन चलाना है और जीवन चलाता है तो धन की भी आवश्यकता होती है, उसके इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता होती है, कैसे धन बढ़े उसकी प्लानिंग की भी आवश्यकता होती है। उसको नकारा नहीं जा सकता, लेकिन केवल हमारा फोकस वही हो, केवल धन धन धन, उसकी सुरक्षा कैसे हो। मुझे एक कहानी बहुत अच्छी लगती है, बताऊंगी तो आप कहेंगे कि ये कहानी तो हमने बहुत बार सुनी है। जो भी प्रवचन देते हैं वो ये कहानी कह ही देते हैं, बता ही देते हैं। लेकिन मैं तो आपको कहानी नहीं बताऊंगी, मैं आपको केवल रिमाइंड कराऊंगी उस युवक की मनस्थिति को कि देखिए एक युवक था और वो युवक कभी साधु संतों की संगत नहीं करता, कभी धर्म के प्रवचन नहीं सुनता। उसका बस मन फोकस्ड था कि मेरा बिजनेस कैसे बढ़े, मेरा व्यापार कैसे बढ़े, मेरा पैसा कैसे बढ़े। गलत बात नहीं है, घरेलू इंसान था, लेकिन फोकस एक ही जगह था। साधु संत गांव में आते, साधु संतों का मन होता, उनकी प्रेरणा होती कि सभी उनके पास आए, उनकी बात सुने और अपने जीवन के हित अहित को सोचे, लेकिन वो नहीं जाता। कभी कभार संत उनके घर में आ जाते, उसको पता होता तो पहले से ही घर से बाहर चला जाता। और कभी अचानक संतों से चार आंखें हो जाती, उसके रहते रहते संत अचानक उसके घर में आ जाते, तो फिर तो क्या करे। एक दिन ऐसा ही अवसर आ गया, संत आए घर पर, कहा भाई थोड़ा धर्म कर्म किया करो, प्रवचन सुन लिया करो।
उसने कहा, महाराज अभी तो यंग हूँ, शादी को दस एक साल हुए हैं, अभी हमारा कहाँ समय है प्रवचन सुनने का, अभी जरा सब कुछ सेट कर लेता हूँ, जब मेरे दादाजी की उम्र का होऊँगा मैं जरूर से प्रवचन सुनूँगा, मैं आपसे ये वादा बिल्कुल पक्का वादा करता हूँ। संतों ने कहा, ठीक है भाई, कहना हमारा काम है, समझाना हमारा काम है, बाकी तो तुम्हारे मन की इच्छा है। कुछ दिनों के बाद फिर संतों का आगमन हो गया और वो थोड़ा जल्दी में था। संत ने उससे बात करनी चाहिए। उसने कहा, महाराज आज थोड़ा सा जल्दी में हूँ, मैं फिर आपके पास आऊंगा, बात करूंगा। संत ने पूछ लिया कि जल्दी किस बात की है, कहाँ जा रहे हो? उसने कहा, महाराज आज लास्ट डेट है, मैं प्रीमियम भरवाने जा रहा हूँ, अपनी लाइफ इंश्योरेंस करवाने जा रहा हूँ, बच्चों की, सब परिवार की, सबकी इंश्योरेंस करवा देता हूँ। संतों ने कहा, इतनी क्या जल्दी है, इंश्योरेंस तो बाद में भी हो जाएगी, अभी कहाँ जाने वाले हो? नहीं महाराज, ये कोरोना का समय चल रहा है, इस कोरोना के समय में कुछ भी पता नहीं चलता है, कब ये आ जाए, कब इन्फेक्शन बढ़ जाए, कब कुछ हो जाए, कुछ भी पता नहीं चलता है, आज हूँ कल नहीं हूँ। यदि इंश्योरेंस रहेगी तो परिवार को पीछे तकलीफ नहीं होगी। संतों ने कहा, कोई बात नहीं, धर्म के लिए तो तेरी उम्र को तुम्हें पता है कि तू दादाजी की उम्र तक जाएगा, लेकिन इंश्योरेंस की बात आती है तो तुम्हें पता नहीं कि सांस अभी आएगी, कल आएगी, नहीं आएगी, क्या होगा। युवक सोचता रहा कि मैंने क्या कह दिया। हम भी सोच रहे हैं कि ऐसा इंसान कब सोचता है जब धर्म की बात आती है, आत्मा के हित की बात आती है, तो इंसान सोचता है कि ये तो बाद में कर लेंगे, बाद में हो जाएगा। लेकिन जब दूसरी और बातें आती हैं तो इंसान सोचता है कि बाद में अवसर मिलेगा या नहीं मिलेगा, अभी अवसर है, इसका फायदा ले लेना चाहिए। इंसान यदि भीतर में जागरूक है तो वो जीवन को बैलेंस बना करके चलेगा। जैसे इस जीवन की सुरक्षा करने की कोशिश करते हैं, वैसे अपनी आत्मा का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जीवन केवल एक पड़ाव है और पड़ाव परमानेंट नहीं होता, कभी शाश्वत नहीं होता, लेकिन आत्मा तो शाश्वत है। ये तो जन्म पे जन्म, जन्म पे जन्म, जन्म पे जन्म लेती रहेगी। जीवन तो और मिलेंगे, जन्म और मिलेंगे, लेकिन आत्मा का हित यदि साध लेंगे तो आगे के जन्म अच्छे होंगे, और आगे के क्यों, ये भी जन्म अच्छा हो जाता है। हम आगे की बात तो परोक्ष में होती है तो कई बार लोगों को समझ में नहीं आती है कि आगे की बात अभी क्यों सोचे। बात सही है, ना भी सोचो कोई बात नहीं, लेकिन अपनी आत्मा की रक्षा करो। किससे करो? सव्विंदिएहिं सुसमाहिएहिं अप्पा खलु सययं रक्खियव्वो। सारी इंद्रियों को सुसमाहित करके, अपनी पांच इंद्रियां हैं, पांचों इंद्रियों को समाहित करके हमें अपनी आत्मा की रक्षा करनी चाहिए। आपने कछुए को देखा है, कभी आप बीच पर गए हों और कछुए को देखा हो तो आपने देखा होगा कि यदि वहां से कोई कुत्ता निकलता है या कोई और पशु निकलता है, कछुआ चल रहा है, मस्ती से चल रहा है, लेकिन थोड़ी सी भी आहट होती है, आप भी यदि पास में से निकलते हैं और उसको आहट सुनाई देती है तो वो अपनी पूरी के पूरे शरीर को उस ढाल के नीचे ले लेता है, पूरी इंद्रियों को अपने अंदर खींच करके और ढाल जैसा बन करके बैठ जाता है, सुरक्षित रहता है। यदि वो ऐसा नहीं करता तो वो कभी भी संकट में आ सकता है। इसलिए ज्ञानी लोग कहते हैं, इसलिए आगम की ये वाणी कहती है कि सव्विंदिएहिं सुसमाहिएहिं अप्पा खलु सययं रक्खियव्वो। जो आत्मा की रक्षा कर लेता है अपने इंद्रियों को वश में करके, उसका जन्म मरण मिट जाता है, जन्म मरण के चक्कर छूट जाते हैं और वो अपने परमानेंट, अपने शाश्वत सुख में वास कर सकता है। आत्मा को मुख्य मान करके चले, जीवन में आनंद ही आनंद बरसेगा। मैं अपनी बात यही संपन्न करती हूँ। ओम अरहम।